एक ऐसा मुमेंट जिसके लिए सारे आईफोन लवर्स बेस सबरी से इंतजार कर रहे थे वो मुमेंट अब आचुका है नमस्कार दर्शको एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पर एपल ने अपने मोस्ट अवेटेड वॉंडरलस्ट इविंट में ग्लोबली लॉंच किया आईफोन 15 नए डिजाइन, प्रॉमिसिंग अपग्रेड्स और फाइव गॉर्जियस कलर ओप्शिन्स में फोन के चार मॉडल है आईफोन 15, आईफोन 15 प्रो, आईफोन 15 प्रो माक्स और आईफोन 15 प्लस जो कल रात टेक्नीकी दिगज़ त्वारा लॉंच किये ड़े क्या आप भी अपने पुराने आईफोन से आईफोन 15 में अपग्रेड करने की सोच रहे हैं या पहली बार आईफोन खरीदने की सोच रहे हैं तो ये विडियो को एंट तक जरूर देखना सबसे पहले आपको बताते हैं कि इंडिया में आईफोन 15 का क्या प्राइज रहेगा आईफोन 15 को उसी प्राइज में लॉंच किया गया है जिस प्राइज पे आईफोन 14 ने पिछले साल भारत में अपना डेब्यू किया था आईफोन 15 के 128 GB वेरियंट की कीमन 79,900 है जब की 256 GB वेरियंट की कीमन 89,900 है और 512 GB वेरियंट की कीमन 1,0900 में अवेलिबल है आइफोन 15 इंडिया में 22 सेप्टेंबर से बिक्री के लिए अवेलेबल होगा आप डिवाइस को 15 सेप्टेंबर शाम 5.5 बजे से प्री ओर्डर भी कर सकते हैं अब आपको आइफोन 15 के कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में बताते हैं डिजाइन और डिस्प्ले की बात करें तो आइफोन 15 6.1 इंच डिस्प्ले के साथ आता है और पांच नए गॉजियस कलर्स में अवेलेबल होगा पिंक, येलो, ग्रीन, ब्लू और ब्लाक टेक डिगजो ने इस बार भी आइफोन 14 और पिछले मॉडल जैसे ही डिजाइन बरकरार रखा है हाला कि यूज्वल नॉच के बजाए आपको डाइनमिक आइलांड नॉच मिलता है जो पिछले साल आइफोन 14 प्रो मॉडल के साथ हिट था अब चलते हैं कामरा की तरफ इस बार कामरा डिपार्ट्मेंट में अप्ग्रेट 48 मिगापिक्सल प्रामरी कामरा सेंसर है याद दिला दें कि आइफोन 14 में 12 मिगापिक्सल का डूटल कामरा सिस्टम था इसके comparison में iPhone 15 को massive upgrade मिला है ये कम रोशनी में better photography और portrait shots का वादा करता है एक दिगचों के मताबिक iPhone 15 पूरे दिन की battery life के साथ आता है अब processor की बात करें तो उसमें भी upgrade मिला है iPhone 15 is powered by A16 Bionic processor and iPhone 14 and iPhone 14 Plus में A15 Bionic chipset का इस्तिमाल किया गया जबकि pro model में तेज और बहतर A16 chip मिली थी अब बात करते हैं iPhone 15 के top features के बारे में launch से पहले ही जो features सबसे ज़ादा चर्चा में था वो था dynamic island notch जो notification के मुताबिक अपना size adjust कर सकता था iPhone 15 के साथ या अनोखा dynamic island notch feature सभी modelों के साथ देखा जा सकता है फोन की एक और विशेष्टा जिसका बहुत इंतजार था वो है USB type C charging port New European Union law के मुताबिक सभी mobile devices single charging point का इस्तमाल करेंगे जिसकी वज़ा से Apple अब लंबे समय से चल रहे lighting pot को छोड़ने पे मजबूर था हाला कि ये law 2024 में launch होने वाला है लेकिन iPhone ने कोई chance नहीं दिया आज के लिए इतना ही दोस्तों ऐसी और वीडियोस के साथ आपको दुबारा मिलेंगे जाने से पहले चानल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना मत भूलना